है गाईज मैं हूँ विवे गॉर्ड आपका कूल फिजिकल थेरपिस्ट दोस्तों एडी का दर्द बहुत सारे लोगों के लिए एक बड़ी परिशानी रहती है और कई बार तो कई हफ्तों तक महीनों तक इलाज लेने के बाद, कई तरह की दवाईयां खाने के बाद और यहाँ तक की दर्द का इंजेक्शन लगाने के बाद भी कई लोगों को एडी के दर्द में कोई खास आराम नहीं आता तो आज के वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि AD का दर्द किन डिफरेंट एरियाज में AD के किन डिफरेंट कारणों से हो सकता है तो चलिए शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले अगर आप नए सबस्क्राइबर है और अगर आपने बेल आइकन नहीं दबाया है तो दोस्तों सबस्क्राइब करने का कोई फाइदा नहीं है और साथ ही मैं आपको ये भी बताऊंगा कि हमारे पॉड़कास्ट जो की कास्ट बॉक्स और स्पॉटिफाई पर अवेलिबल है उनको वहाँ पर सुन सकते हैं यूट्यूब पर भी सुन सकते हैं मैं उनको डालता हूँ यहाँ यूट्यूब पर और बेटर आडियो एक्स्पिरियंस के लिए आप स्पॉटिफाई या कास्ट बॉक्स पर विवेग गौर्ड फिज़ोथर्पिस चैनल जरू सब्सक्राइब करें और हमारे रिसेंट लेटिस्ट पॉड्कास्ट वहाँ पर आप सुन सकते हैं आईए शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं एडी के सबसे पिछले हिस्से की तो वो साइड व्यू में कुछ इस तरह से दिखाई देता है और पीछे के व्यू में कुछ इस तरह से दिखाई देता है सबसे पहले हम देखते हैं कि हमने पीछे के हिस्से में रेड और ब्लैक एरिया यानि की लाल और काले कलर में कुछ एरिया मार्क किया हुआ है तो सबसे नीचे जो एरिया ये दिख रहा है यहाँ पर रेड में तो इस एरिया में दर्द आपको इंसर्शनल एकलिस तेंडिनाइटेस जिसे की हील्स पर भी कहते हैं और बहुत आसानी से इसे एक्सरे में देखा जाता है आपको एडी के पीछे की हार्ड सूजन जिसे की हैगलन डिफॉर्मिटी कहते हैं उसके कारण भी आपको यहाँ पर दर्द रह सकता है साथ ही रेट्रो कलकेणियल बरसाइटिस जैसी कंडिशन के कारण भी यहाँ पर दर्द महसुस हो सकता है दोस्तों कलकेणियल बोन के फ्रेक्चर या फिर अवरजन फ्रेक्चर का दर्द भी इस एरिया में आपको महसुस हो सकता है अब अगर हम बात करें इस black area की यानि की काला area जो mark किया हुआ है यहाँ पर exclusively ecclis muscle की problem जैसे की ecclis tendonitis और ecclis muscle के tendon के rupture के कारण pain महसूस हो सकता है दोस्तों अगर हम बात करें AD के बाहरी हिस्से में इस blue area की जो blue area mark किया हुआ है तो इसमें आपको दर्द peroneal muscle के tendonitis होने के कारण हो सकता है एंकल की instability साथ ही में AD का जोड जैसे की ankle joint बोलते है उसके arthritis होने से posterior ankle impingement होने से और injury के बाद या ज़्यादा उचाई से jump मारने के बाद फॉल होने के बाद भी ankle fracture का दर्द इस area में आपको काफी severe महसूस हो सकता है आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इस green area की जिसको mark किया है मैंने जो की AD के जोड के जस्ट नीचे यहाँ पर है तो इस area में दर्द आने का जो सबसे common कारण है वो है मोच आने के बाद ligament sprain का इसके साथ ही calcanial fracture का pain भी याँ पर महसूस हो सकता है और साथ ही साथ आपको haigland deformity और heels पर का pain भी इस area में महसूस हो सकता है अब हम बात करेंगे इस red area की जो मैंने mark किया हुआ है दोस्तों इस area में दर्द सबसे ज़्यादा common जो है वो ankle sprain का है again ligament sprain का मोच आने के बाद इसके साथ ही lateral tellar process का fracture या फिर ankle joint का fracture उसका दर्द भी यहाँ पर महसूस हो सकता है साथ में ही ankle के arthritis और instability का pain भी इस area में महसूस होता है दोस्तों यह जो pink में dotted area आपको दिख रहा है AD में इस area में common जो दर्द का कारण है वो है ज्यादा exertion या काम करने के बाद आपको यहाँ पर थकावट का दर्द महसूस हो सकता है और या फिर इसमें injury के बाद या fall के बाद calcineal fracture का दर्द यहाँ पर commonly महसूस होता है आगे बढ़ते हैं दोस्तों और बात करते हैं टकने और AD के अंदरूनी हिस्से की यानि की ankle और heel के अंदरूनी हिस्से में जो सबसे bottom में pink में area मेंने mark किया हुआ है यह common sight है plantar fasciitis की particularly यह दर्द यहाँ पर आपको ज़्यादा महसूस होगा इसके बारे में बहुत detail से हम बात करेंगे और अलग से video बनाएंगे plantar fasciitis के बारे में बहुत common problem है इसके लावा इस area में आपको again थकावट या over exert करके ज़्यादा काम करके भी दर्द महसूस हो सकता है और साथ में ही calcaneal fracture का bone का यहाँ पर दर्द महसूस हो सकता है आईए बात करते हैं इस brown triangular area की triangle जैसे मैंने जो बनाए हुए हैं इस area में आपको दर्द महसूस हो सकता है tarsal tunnel syndrome का जो की नस्थ दबने के काराण यहाँ पर महसूस होता है साथ ही ankle joint के नीचे जो subtelar joint है उसका arthritis का दर्द और calcaneal fracture का दर्द भी यहाँ पर महसूस हो सकता है दोस्तों आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इस red area की जिसमें मोटे मोटे dots red red मैंने बनाए हुए हैं ड्रॉ की हुए हैं यहाँ पर आपको दर्द महसूस हो सकता है posterior tbale जो muscle है उसका tendonitis होने कारण यहाँ पर accessory navicular bone मिलने पर यहाँ पर दर्द महसूस हो सकता है nerve के दबने के कारण यहाँ पर tarsal tunnel syndrome का दर्द महसूस हो सकता है जिसे कारण की जंजनाहट और सुनपन भी महसूस हो सकता है subteller joint के arthritis होने के कारण rheumatoid arthritis, ankle joint के arthritis और यहाँ तक की calcanium bone के fracture का दर्द भी यहाँ पर महसूस हो सकता है दोस्तों यह green area जो मैंने mark किया हुआ है dotted यहाँ पर दर्द आपको अगर sudden और बहुत तेज महसूस होता है तो वो ankle sprain का हो सकता है या फिर injury के बाद ankle fracture का हो सकता है और अगर यह धीरे धीरे develop होता है तो यह ankle impingement का हो सकता है ankle के arthritis का हो सकता है और teller osteochondral legion जिसे की OCL कहते हैं उसके कारण भी pain महसूस हो सकता है दोस्तों यह blue color का बड़े गोलो वाला जो area है इस area में अगर आपको pain महसूस होता है तो यह muscle के tendonitis के कारण tarsal bones के fracture के कारण या tarsal bones के arthritis के कारण यहाँ पर pain महसूस हो सकता है दोस्तों बात करते हैं AD के तलवे की तो इस area में जो सबसे common painful sight है वो है यह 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 pink में जो मैंने draw की हुई है lines के साथ में यह सबसे common area है दर्द का और यहाँ पर इस area में सुभा सुभा उठकर अगर आपको बहुत तेज दर्द रहता है 10-15 मिनट तो वो plantar fasciitis का दर्द हो सकता है plantar fascia एक तलवे के नीचे के हिस्से में ligament जैसा structure है साथ ही अगर आपने कई घंटों तक काम कर लिया है जादा खड़े रह गए हैं जादा चल लिये हैं तो उसके साथ में आपको थकावट जैसा दर्द भी इस एरिया में महसूस हो सकता है साथ ही calcanial bone का fracture का भी pain यहाँ पर इस एरिया में काफी severe आपको महसूस हो सकता है आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इस green area को जो मैंने mark किया हुआ है dots के साथ में तो इस area में जो सबसे common कारण है दर्द होने का वो है आपका ज़्यादा दिर तक खड़े रहने ज़्यादा exert काम कर लेने या ज़्यादा चल लेने से आपको इस area में थकावट का दर्द महसूस हो सकता है या फिर अगर बहुत तेज दर्द हुआ है चोट के बाद तो वो calcanial fracture का दर्द महसूस हो सकता है साथ ही इस area में बहुत commonly corns बन जाते हैं उन corns के कारण भी आपको मस्चों के कारण आपको दर्द महसूस हो सकता है अब बात करते हैं इस red dotted area की अगर यहाँ पर आपको sudden दर्द आना महसूस हुआ है तो वो navicular के stress fracture के कारण हो सकता है list frank fracture के कारण हो सकता है या फिर plantar fascia का rupture होने के कारण इस area में दर्द महसूस हो सकता है साथ ही nerve दबने के कारण tarsal tunnel syndrome, plantar fibroma बनने के कारण mid foot का arthritis होने कारण rheumitted arthritis में पैर का involvement होने के बाद तथा tavolo navicular arthritis होने के कारण भी इस area में दर्द आपको महसूस हो सकता है दोस्तों AD के front में मैं आपको बता चुका हूँ इस जो blue dotted area है बड़े बड़े गोले जो बने हुए है यहाँ पर आपको tendinitis होने कारण tarsal bone का fracture होने कारण या फिर arthritis होने के कारण आपको दर्द महसूस हो सकता है अब अगर हम बात करें इस green dotted area की तो मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि यहाँ पर ankle sprain होने के कारण ankle का arthritis होने के कारण और ankle fracture का दर्द इस area में आपको महसूस हो सकता है और राइड गाइज सो आज के वीडियो में हमने देखा की काफी वो problems हैं जिनके कारण की आपको AD में दर्द महसूस हो सकता है दोस्तों यह एक काफी लंबी list है लेकिन फिर भी यह पूरी list नहीं है इसके लावा भी कुछ कारण और हो सकते हैं जिनके कारण की आपको AD में दर्द आता है अगर आपको भी AD का दर्द परिशान करता है तो आप हमारे नंबर 72 172 93 555 पर आप WhatsApp पे अपनी problem को विस्तार से समझा सकते हैं वहीं पे आप अपने X-ray, MRI, City Scan या और Reports वहाँ पे शेर कर सकते हैं साथ ही में पूरे इंडिया में और बाहर के देशों से भी हम online consultation और treatment के थूँ लोगों को ठीक कर रहे हैं उनकी दर्द की परिशानी जैसे की cervical, back pain, shoulder pain और vertigo जैसी problems का हम इलाज कर रहे हैं और लोग पूरी तरह से ठीक हो भी रहे हैं तो अगर आपको इस तरह की कोई भी परिशानी है तो आप हमारे दिये हुए नंबर पर directly call कर सकते हैं और appointment ले सकते हैं तो आज के वीडियो में इतना ही next वीडियो में मैं आपको बताऊंगा की पैर के तलवे में अगले हिस्से में आज तो हमने आपको AD और heel मतलब ankle और heel pain के बारे में बताया है next वीडियो में हम आपको foot के अगले हिस्से यानि की forefoot और mid foot में किस कारणों से किन किन कारणों से दर्द महसूस होता है उन कारणों को आपको बताएंगे हमारे next वीडियो को जरूर देखिएगा तब तक के लिए keep moving keep fit stay healthy मैं हूँ विवेक गॉड बाबाई